जय श्रीमन नारायण दोस्तों, आपका एक बार फिर से स्वागत है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। मेहनत का फल अगर आपको नहीं मिल पा रहा है, आप बार बार मेहनत करते हैं लेकिन हर बार ही आपको निराशा हाथ लगती है, तो मंदिर में चुपचाप से रख दीजिए, ये एक चीज़ बदल जाएंगे आपके दिन। कई बार लोगों की ये शिकायत होती है कि उन्हें उनकी मेहनत का मनचाहा फल नहीं मिल पा रहा है, वे जितनी प्रशंसा और पैसे के हकदार हैं वह उन्हें नहीं मिल पा रही है। तो उन लोगों के लिए आज मैं ये एक अचूक उपाय लेकर के आई हूँ। जो लोग वीडियो देख रहे हैं वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और नोटिफिकेशन बेल को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और जानते हैं इस अचूक उपाय के बारे में। आपको क्या करना है, आपको घर के मंदिर में या फिर बाहर के मंदिर में आपको चुपचाप से ये एक चीज़ रख देनी है और ऐसा करते ही आपके दिन बदल जाएंगे। ध्यान रखें कि ये काम आपको चुपचाप ही करना है। ये क्या चीज़ है चलिए जान लेते हैं। आपको करना ये है कि एक रुपये का सिक्का या फिर कपास, चांदी का चौकोर टुकड़ा, सफ़ेद रुमाल या फिर तांबे के छोटे से कलश में से कोई भी एक चीज़ आपको लेनी है। कोई भी एक सामग्री जो मैंने आपको अभी बताई है उनमें से कोई भी एक चीज़ अपनी क्षमता के अनुसार आपको लेनी है और उसे चावल के साथ चुपचाप घर के मंदिर में या फिर बाहर किसी भी मंदिर में आपको रख देना है। तो कैसे रखना है ये जान लेते हैं। अगर आप सिक्के का चयन करते हैं तो एक रुपये का सिक्का और एक मुट्ठी चावल, ये दोनों आपको एक साथ लेकर के हथेली में आप ले लें और अपनी परेशानी बोल करके मंदिर में किसी सुरक्षित कोने में चुपचाप से रख दीजिए। अगर आप कपास का चयन करते हैं तो कपास के साथ में चावल तो रखें ही, पर शक्कर के कुछ दाने भी लेकर चुपचाप से मंदिर में रख दें। कपास से मेरा मतलब है जो कॉटन होती है उसका मतलब है कि आप वो कपास ले लीजिए। अगर संभव हो तो चांदी का बहुत छोटा सा चौकोर टुकड़ा आप फूल और चावल के बीच में छुपा करके मंदिर में रख सकते हैं। सफ़ेद रुमाल का अगर आप चयन करते हैं तो उसको आप चावल लपेट करके, मतलब कि उस सफ़ेद रुमाल में आपको एक मुट्ठी चावल और उसके साथ में एक सुपारी साथ में लपेट करके मंदिर में आपको चुपचाप से रख देनी है। आप चाहें तो तांबे का छोटा सा कलश खरीद लें और उसमें चावल भर करके मंदिर में चुपचाप से रख दें। आप इन पांच में से कोई भी एक चीज़ ले सकते हैं, ये कोई भी एक उपाय आप आजमा सकते हैं। नतीजे चमकने लगेंगे और आप देखेंगे कि आपको आपकी मेहनत का पूरा फल मिलने लगेगा। आप जो भी काम करेंगे आपके वारे के न्यारे होंगे। लेकिन ये उपाय आपको चुपचाप से करना है। ध्यान रखें, जब भी आप ये उपाय कर रहे हों उस दिन आप किसी को भी ना बताएं। इस उपाय को आप छुपा करके ही करें, अन्यथा आपको फल नहीं प्राप्त होगा। जब आपका काम बन जाए तब आप दूसरों के साथ में इस उपाय को शेयर कर सकते हैं ताकि उनको भी इस उपाय से फ़ायदा मिल सके। ये जानकारी यहीं तक ही। उम्मीद है दी गई जानकारी आपके काम आएगी और आप इसका लाभ उठा पाएंगे। तो चलिए मिलते हैं नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। जय श्रीमन नारायण दोस्तों।